हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? मैं आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। तो आज हम इस वीडियो में spokenEnglish का लेक्चर फर्स्ट करेंगे, जो कि है ग्रीटिंग करना। ग्रीटिंग करने से पहले आपको इसका मतलब पता होना चाहिए कि ग्रीटिंग करना क्या होता है। तो ग्रीटिंग करने का मतलब है कि नमस्कार या फिर बातचीत करनी। तो आज मैं आपको ग्रीटिंग करना सिखाऊंगी, वो भी इंग्लिश में। ओके स्टूडेंट्स, तो बने रहिए मेरे इस यूट्यूब चैनल नोटबुक के साथ। तो सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगी कि how to greet people in English. तो यहाँ देखिए, हाउ का मतलब क्या होता है, कैसे। To greet people in English, लोगों को क्या बोलते हैं, पीपल। ओके, इंग्लिश में लोगों के साथ कैसे नमस्कार करें और कैसे बातचीत करें, वो भी इंग्लिश में, वो मैं आज आपको सिखाऊंगी। तो ग्रीट करने के दो भी होते हैं, कौन-कौन से, फॉर्मल और इनफॉर्मल। ओके, फॉर्मल का मतलब होता है औपचारिक, मतलब कि औपचारिक तरीके से कैसे नमस्कार करें, कैसे बात करें। इनफॉर्मल का मतलब होता है अनौपचारिक, मतलब कि अनौपचारिक तरीके से कैसे नमस्कार करें और कैसे बात करें। तो आगे देखते हैं फॉर्मल ग्रीटिंग्स। जैसे कि मैंने आपको बताया कि फॉर्मल का मतलब क्या होता है, औपचारिक, मतलब कि औपचारिक तरीके से आप कैसे बात करेंगे। फॉर्मल ग्रीटिंग्स कहाँ यूज़ होती हैं? आप वहाँ ग्रीटिंग्स ये यूज़ करोगे जो आपसे बड़े हैं, ठीक है, चाहे वो आपके बॉस हो, चाहे टीचर हो, चाहे पेरेंट्स हो, चाहे आपके ब्रदर सिस्टर हो, जो भी आपसे बड़ा है, आप ये ग्रीटिंग्स वहाँ यूज़ करोगे। ओके, तो शुरू करते हैं। पहला ग्रीटिंग क्या है हमारे पास? गुड मॉर्निंग। क्या बोलोगे आप? गुड मॉर्निंग। ठीक है, जो आ रहा है यहाँ पे वो साइलेंट है, मतलब कि जब आप गुड मॉर्निंग बोलोगे तो आर की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, ये ध्यान रखना। ओके, तो आप कैसे बोलोगे गुड मॉर्निंग? क्या बोलोगे? गुड मॉर्निंग। ओके, तो आगे है गुड आफ्टरनून। गुड मॉर्निंग आप कहाँ बोलोगे? सुबह, मतलब कि दोपहर के 12 बजने से पहले आप क्या यूज़ करोगे? गुड मॉर्निंग। गुड आफ्टरनून आप कब यूज़ करोगे? दोपहर को, ठीक है। और गुड इवनिंग आप कब यूज़ करोगे? शाम को। क्या बोलोगे इसको? गुड इवनिंग। क्या बोलोगे? गुड इवनिंग। ठीक है, मतलब कि 11 बजे तक आप गुड इवनिंग यूज़ करोगे। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन होगा कि मैम गुड नाइट बोलते हैं रात को या नहीं?
नहीं, आप रात को 11 बजे तक गुड इवनिंग ही बोलोगे। गुड नाइट आप कब बोलोगे? सोने से पहले, ठीक है? जब आप सोते हो या फिर सोने से पहले आप क्या बोलोगे? गुड नाइट। ओके, तो इसको आप कैसे बोलोगे? जैसे कि आपकी मम्मा है या पापा हैं तो आप इंग्लिश में उनको कैसे ग्रीट करोगे? Good morning mom, good morning dad, okay, और good afternoon sir, good afternoon ma'am. Okay, आगे है फोर्थ हमारे पास आता है it's nice to see you, मतलब कि आपको देखकर मुझे अच्छा लगा। ठीक है, आगे है नाइस टू मीट यू, आपसे मिलकर अच्छा लगा। सिक्स्थ है how are you. How are you को आप कैसे बोलोगे? इसकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है हमारे पास? हाउ को आप क्या बोलोगे? हवा। ओके, आर को क्या बोलोगे? आर. यू को क्या बोलोगे? यू. तो इसको कैसे बोलोगे आप? हवा यू. क्या बोलोगे? हवा यू. इसका मतलब होता है कि आप कैसे हो। तो आगे है हमारे पास इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनफॉर्मल का मतलब क्या होता है? अनौपचारिक, मतलब कि अनौपचारिक तरीके से आप लोगों के साथ कैसे ग्रीट करोगे। ठीक है, आप ये ग्रीटिंग्स जो इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स है ये आप कहाँ यूज़ करोगे? आप अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर जो आपसे छोटे हैं आप उनके साथ ये यूज़ करोगे। ओके, तो शुरू करते हैं। जब आप अपने फ्रेंड से मिलते हो या फिर जो अपने छोटे ब्रदर सिस्टर से मिलते हो तो आप उनसे क्या कहते हो? हाय, हेलो, हे, व्हाट्सअप। ठीक है, तो यही है hi, hello, hey, what's up. What's up का मतलब क्या होता है? क्या चल रहा है। ठीक है, आगे है व्हाट्स न्यू। व्हाट्स न्यू का मतलब, मतलब कि आज क्या नया है। जब आपने पूछना हो आज क्या नया है तो आप कैसे बोलोगे इंग्लिश में? व्हाट्स न्यू। क्या बोलोगे? What's new. ओके, देन आगे है हाउ इज़ इट गोइंग, मतलब कि और कैसे चल रहा है सब कुछ, तब आप कैसे बोलोगे? How is it going. आगे है हाउस लाइफ, मतलब कि जीवन में क्या चल रहा है। और घर, आप पूछते हो ना कि घर में सब ठीक है, सब अच्छे हैं, तब आप कैसे पूछोगे? हाउस लाइफ। क्या पूछोगे? हाउस लाइफ। ठीक है, अगर आपको किसी ने कुछ बोला और आपको वो लाइन अच्छी लगी तब आप क्या बोलोगे? दैट साउंड्स गुड. क्या बोलोगे? That sounds good.
ओके, तो स्टूडेंट्स आज हमने क्या सीखा कि ग्रीट करने के भी दो वे होते हैं। कौन-कौन से? फॉर्मल ग्रीटिंग्स और informal greetings. Okay, formal greeting क्या होते थे हमारे पास? औपचारिक तरीके से हम कैसे बात करें, ठीक है, ये आप अपने बड़ों के साथ यूज़ करोगे। फॉर्मल ग्रीटिंग्स कहाँ यूज़ करोगे? आपसे जो बड़े हैं आप वहाँ ये ग्रीटिंग्स यूज़ करोगे। इनफॉर्मल का मतलब क्या होता था? अनौपचारिक, मतलब कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर जो आपसे छोटे हैं आप इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स वहाँ यूज़ करोगे। ओके स्टूडेंट्स, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।